नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश सानी आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे channel learn and earn academy पर। तो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के ऊपर। कौन है जो बाइडेन जो जीत के करीब पहुंच चुके हैं? आज उन्हीं से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें और क्या है बाइडेन का इतिहास और भविष्य का क्या है उनका प्लान, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो बिल्कुल भी देरी ना करते इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे channel learn and earn academy को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे अप्लॉज बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हैं। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव हो चुके हैं और अब वोटों की गिनती चल रही है। वोटों की गिनती में फिलहाल डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जो बाइडेन रिपब्लिकन के उम्मीदवार और अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump से आगे चल रहे हैं। बाइडेन जीत के काफ़ी करीब पहुंच गए हैं और उनके प्रतिद्वंदी trump के बीच मुकाबला सीधा होता दिख रहा है। यहाँ यह जानना भी ज़रूरी है कि इस बार चुनाव में बाइडेन ने अमेरिका के इतिहास में अब तक सबसे अधिक वोट पाने का रिकॉर्ड भी अपने नाम किया है। 2020 के राष्ट्रपति चुनाव से पहले भी जो बाइडेन अमेरिका की राजनीति में सक्रिय रहे हैं, लेकिन इस बार उनके लिए बड़ा मौका है। तो ऐसे में उनसे जुड़ी कुछ अहम बातें जानना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कौन है जो बाइडेन। क्या आप जानते हैं राष्ट्रपति चुनाव की रेस में पहले भी उतर चुके हैं बाइडेन। अमेरिका में डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जो बाइडेन का राजनीतिक करियर काफ़ी लंबा रहा है। अगर वह इस बार राष्ट्रपति चुनाव जीते तो शपथ लेते वक्त 78 साल की उम्र में अमेरिका के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति होंगे। जो बाइडेन यानी जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन जूनियर का जन्म साल 1942 में पेंसिल्वेनिया राज्य के स्क्रैंटन में हुआ था। वह अपने बचपन में ही डेलवेयर चले गए थे। 1972 में बाइडेन सीनेट के लिए चुने गए सबसे कम उम्र के लोगों में से एक बने। कुछ ही हफ्तों बाद बाइडेन के परिवार में एक त्रासदी हुई, जब एक कार एक्सीडेंट में उनकी पत्नी नीलिया और बेटी नाओमी की मौत हो गई, जबकि उनके बेटे हंटर और ब्यू गंभीर रूप से घायल हो गए थे। बाइडेन अपने बेटों को देखने के लिए विल्मिंगटन और वॉशिंगटन डीसी के बीच रोजाना एमट्रैक ट्रेन से सफर करते थे, जिसके बाद वह एमट्रैक जो नाम से भी लोकप्रिय हो गए थे। पाँच साल तक बाइडेन ने अपनी बहन वैलरी और उनके परिवार की मदद से ब्यू और हंटर को सिंगल फादर के तौर पर पाला था। साल 2015 में 46 साल की उम्र में बाइडेन के बड़े बेटे ब्यू की ब्रेन कैंसर से मौत हो गई थी। बाइडेन के छोटे बेटे हंटर की बात करें तो एक वकील और लॉबिस्ट के रूप में उनका करियर भ्रष्टाचार के आरोपों का निशाना रहा है।
नीलिया की मौत के पाँच साल बाद बाइडेन ने जिल से शादी की थी। उनकी एस्ली नाम की एक बेटी है, जिसका जन्म 1981 में हुआ था। बताया जाता है कि साल 1988 में बाइडेन की हालत इतनी गंभीर हो गई थी कि उनके अंतिम संस्कार के लिए पादरी तक को बुला लिया गया था। आपको बता दूं कि बाइडेन हफ्ते में पाँच दिन वर्कआउट करते हैं। उनके डॉक्टर के मुताबिक बाइडेन अमेरिकी राष्ट्रपति पद की जिम्मेदारी संभालने को फिट हैं। हालांकि वह पहले इंट्राक्रैनियल हैमरेज से जूझ चुके हैं। वहीं बाइडेन भी शराब या सिगरेट का भी सेवन नहीं करते हैं। डेलवेयर से छह बार सीनेटर रह चुके बाइडेन राष्ट्रपति चुनाव की रेस में तीसरी बार उतरे हैं। उनकी पहली कोशिश 1988 के चुनाव के लिए थी। हालांकि तब उन्हें साहित्यिक चोरी के आरोप में पीछे हटना पड़ा था। उन्होंने अपनी दूसरी कोशिश 2008 के चुनाव के लिए की थी। बाइडेन को अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा का करीबी माना जाता है। वह ओबामा के कार्यकाल में 2008 से 2016 तक दो बार उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं। 2020 के राष्ट्रपति चुनाव में बाइडेन की जीत के लिए ओबामा भी काफ़ी जोर लगाते दिखे हैं। बाइडेन पर ब्रिटिश लेबर पार्टी के नील किनांग के भाषण की साहित्यिक चोरी का आरोप लगा था। इसके अलावा बाइडेन ने स्वीकार किया था कि उन्होंने लॉ स्कूल में अपने पहले साल के दौरान कानून की समीक्षा का लेख चोरी किया था। साल 2007 में बाइडेन ने दावा किया था कि उन्हें इराक के ग्रीन जोन में गोली लगी थी, लेकिन बाद में उन्होंने सफाई देते हुए कहा था कि वह उस जगह के पास थे जहां गोली चली थी। बाइडेन के सीनेट ऑफिस में काम करने वाली एक महिला ने वॉशिंगटन डीसी की पुलिस के पास एक आपराधिक शिकायत दर्ज कराई थी। महिला ने शिकायत में आरोप लगाया था कि बाइडेन ने 1993 में उनका यौन उत्पीड़न किया था। बाइडेन की तीन बड़ी प्राथमिकताएं मैं आपको बताने जा रहा हूं। पहली, हेल्थ केयर से जुड़े ढांचे का विस्तार करना, शिक्षा में ज़्यादा निवेश करना, सहयोगी देशों के साथ संबंधों को नई दिशा देना। जो बाइडेन का भारत को लेकर क्या रुख है? भारत के चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर भारतीय अमेरिका समुदाय को संबोधित करते हुए बाइडेन ने कहा था कि अगर वह राष्ट्रपति चुनाव जीतते हैं तो भारत के सामने मौजूद खतरों से निपटने में उसके साथ खड़े रहेंगे। बाइडेन ने कहा था, मैं 15 साल पहले भारत के साथ ऐतिहासिक असैन्य परमाणु समझौते को मंजूरी देने की कोशिश की अगुवाई कर रहा था। मैंने कहा कि अगर भारत और अमेरिका करीबी दोस्त और सहयोगी बनते हैं तो दुनिया ज़्यादा सुरक्षित हो जाएगी।
इसके साथ ही उन्होंने कहा था कि अगर वह राष्ट्रपति चुनाव जीत जाते हैं तो भारत अपने क्षेत्र और अपनी सीमाओं पर जिन खतरों का सामना कर रहा है वह उनसे निपटने में उसके साथ खड़े रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा था कि वह दोनों देशों के बीच व्यापार बढ़ाने और जलवायु परिवर्तन जैसी वैश्विक चुनौतियों से निपटने पर काम करेंगे। तो दोस्तों, ये थी जानकारी जो बाइडेन से जुड़ी हुई। तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे channel learn and earn academy को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं बहुत ही जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलता हूँ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें, खुश रहें। धन्यवाद।